नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel mission Gurukul में। दोस्तों, मेरा नाम गौरव सिंह है। मैंने पिछले लेक्चर में जो है साइंस शुरू कराया था। साइंस में हमने जो है बायोलॉजी से कहा था शुरू करेंगे। पिछला लेक्चर में फर्टिलाइज़र की बात की थी, फर्टिलाइज़र हमने ख़त्म किया था, जिन्होंने नहीं देखा हो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। आज हम शुरू करते हैं Digestive system एंड एंजाइम। दोस्तों, इसमें क्वेश्चन बहुत ही लिमिटेड आते हैं, आते हैं तो बहुत ही प्रैक्टिकल स्टेज तक आते हैं, बहुत ही व्यवहारिक स्टेज तक रहते हैं। कोई इलेवन ट्वेल्थ की बायोलॉजी जैसी चीज़ें नहीं आती हैं। और जिनका मैथमेटिक्स रहा है उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कई बार बायो ऐसा होता है कि बहुत कठिन लगता है लोगों को, तो वो चीज़ें यहाँ पे उतने डिटेल में बात भी नहीं होगी और बहुत ही सिंपल तरीके से बात करके हम उसको ख़त्म करेंगे। ठीक है, आप बस केवल इसको रिवाइज़ कर लीजिएगा। और हमारा जो पढ़ाने का पूरा जो फोकस है वो उस उसके आधार पर है कि वो जो चीज़ें आई हुई हो ज़्यादा और जो चीज़ें आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो उसी चीज़ को हम पढ़ाएंगे। ठीक है, Digestive system. अब हम किसी चीज़ के डेफिनेशन के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि ऐसी चीज़ें आप पूछी नहीं जाती है कि क्या होता है Digestive system. बस हम चीज़ों के ढंग के जो आती हैं उस पर बात करते हुए चलते हैं आगे। चलिए, Digestive system होता है जब आप खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद कुछ चीज़ें जो है एब्जॉर्ब करता है आपका शरीर, न्यूट्रिशन, चाहे विटामिन हो, चाहे प्रोटीन हो, चाहे फैट हो, उसको तोड़ता है, उसके बाद उसको एक्सक्रीट करता है डिफिकेशन के थ्रू। तो बेसिकली Digestive system में यही होता है। Digestive system में मेनली कितने प्रोसेस होते हैं? छः प्रोसेस होते हैं। आपको छः के नाम नहीं याद रखने हैं, बस मैंने समझाने के लिए बता दिया। इंजेशन, प्रोपल्सन, मैकेनिकल और physical digestion, chemical digestion, absorption and defecation. Ingestion में क्या होता है, आप मुंह में खाना लेते हो, खाते हो, ठीक है, वही इंजेशन हो गया। प्रोपल्सन क्या हो गया, फोर्स देके आप गले से नीचे उतारते हो उसको इसोफेगस के थ्रू, ठीक है, उसको प्रोपल्सन बोलते हैं। इसोफेगस नहीं जानते हो तो कोई दिक्कत नहीं, जानते हो तो जो गले की नली जाती है स्टोमक की ओर, जो आपसे जुड़ती है खाना खाने के बाद, उसी को इसोफेगस कहते हैं। वो अपने आप ही कॉन्ट्रैक्ट और फैलती और सिकुड़ती रहती है, वो इनवॉलंटरीली, उसको छोड़िए, आप इतना डीप में मत जानिए। उसके बाद आता है मैकेनिकल एंड फिजिकल डाइजेशन। ठीक है, मैकेनिकल फिजिकल डाइजेशन में क्या होता है, बेसिकली वो तोड़ा जाता है, जो आप खाते हो, एक जगह जो खाते हो वही सीधे सीधे डाइजेस्ट तो हो नहीं जाता बड़े बड़े टुकड़ों में, उसको टूट टूटता है, फिजिकली तोड़ा जाता है। आपकी आंतें भी जो है जिसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट होती है, तो वो तोड़ती हैं। ठीक है, उसके बाद आता है केमिकल डाइजेशन। केमिकल डाइजेशन में क्या होता है, कुछ एंजाइम सिक्रेट होते हैं, कुछ चीज़ें से जो जूसेस सिक्रेट होते हैं, उसके थ्रू जो होता है आपका जो न्यूट्रिशन होता है एब्जॉर्ब किया जाता है, जो कि आपका पांचवा स्टेप हो गया। उसके बाद आता है डिफिकेशन। डिफिकेशन में आप सभी जानते हैं कि उसके बाद जो मल के तौर पे बचा रह जाता है, जो टॉक्सिक टाइप की चीज़ें होती है, वो बाहर आपके शरीर के थ्रू आ जाता है। ठीक है, तो बेसिकली इसमें जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये नहीं पूछा जाता कि कितने प्रोसेस में होता है। बेसिकली आपसे तीन चार चीज़ें पूछा जाता है। मैं अभी शुरुआत में बता देता हूँ। सबसे बड़ी तीन इंपॉर्टेंट चीज़ में, तीन इंपॉर्टेंट फॉर्म में जो है आप खाना खाते हैं तो आपको मिलता है। प्रोटीन होता है, फैट होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जब डाइजेशन होता है प्रोटीन किसमें ब्रेक होता है, तो प्रोटीन जो है भाई एमिनो एसिड में ब्रेक होता है। प्रोटीन हमेशा एमिनो एसिड में ब्रेक होता है और फैट्स जो होता है आपका फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में ब्रेक होता है। इसको हमेशा दिमाग में रखिएगा। और कार्बोहाइड्रेट तो आप सिंपली जानते हैं, ये सिंपल शुगर में जो है ब्रेक होता है। तो ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल, सिंपली आएगा, या तो वो आपको वन लाइनर आ जाएगा, या पूछ लेगा किसमें जो है टूटता है, या आपका स्टेटमेंट फॉर्म में आ जाएगा कि प्रोटीन इसमें टूटता है, फैट इसमें टूटता है। तो करेक्ट एंड करेक्ट वाला जो है आप बता दीजिएगा। तो उसके बाद देखिए मैंने क्वेश्चन भी रखे हैं। क्वेश्चन आप एक पहला क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, न्यूट्रास्यूटिकल के बारे में दूसरा पूछा है, ये भी बहुत ही सिंपल है, इसको ट्राई करिएगा, कमेंट सेक्शन में आंसर करिएगा और साथ साथ ख़त्म करते चलिएगा, वरना दोस्तों फिर आप पिछड़ जाओगे, फिर आपकी स्थिति वही हो जाएगी, चाहे जितने वीडियो लेक्चर आ जाएंगे तो प्रॉब्लम होगी। और हमारी फ्रिक्वेंसी भी अब लगातार बढ़ती जा रही है। माउथ में उसके बाद जब खाते हैं तो जो है हम धीरे धीरे जिस लोकेशन पे डाइजेशन स्टार्ट होता है, जैसे जैसे प्रोसीड करता है, हम उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले डाइजेशन स्टार्ट वहीं से हो जाता है जैसे ही आप खाना को कौर को मुंह में डालते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक एमाइलेज एंजाइम होता है जो कि स्टार्च को शुगर में सलाइवा के थ्रू कन्वर्ट करता है। जो आपका सलाइवा हो वो कार्बोहाइड्रेट का डाइजे एब्जॉर्प्शन और मतलब तोड़ता वहीं से शुरुआत, तोड़ने की शुरुआत वहीं से हो जाती है, ठीक है। तो स्टार्च का शुगर में जो है कन्वर्जन जो होता है वो माउथ में ही होता है, किसके, किसमें, सलाइवा में, ठीक है। क्वेश्चन आपको सीधे सीधे आएगा। मैंने क्वेश्चन इसमें भी लिखा है digestion of food starts from, ये सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं आए हुए हैं। तो ये क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि हमने पढ़ाया आपको इजीली फॉर्म में, इजी फॉर्म में दे दिया, आप तो कहोगे कि यार वो पढ़ाया वो दे दिया, नहीं, ये क्वेश्चन आए हुए हैं। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल आते हैं, इतना ज़्यादा नहीं टफ रहते हैं, ठीक है। Saliva digest which of the following, ठीक है, ये भी सिंपल है, आप लोग ट्राई करिएगा। उसके बाद जब मुंह से खाना जाता है तो इसोफेगस नली होती है। अगर आप किसी को थोड़ा दिक्कत होती है तो ह्यूमन बॉडी का जो है फोटो विकीपीडिया में सर्च मारिएगा, इमेजेस पे देख लीजिएगा, उसमें आपको थोड़ा सा पता आ जाए लग जाएगा कि माउथ में इसोफेगस नली कैसे होती है, फिर वहाँ पे लीवर किधर होता है, स्टमक किधर होता है, पैनक्रियाज किधर होता है, लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन कहाँ कहाँ होती है, तो वो सब चीज़ें देख लीजिएगा। तो ईसोफेगस के थ्रू जो है खाना आपका स्वेलो किया जाता है, जो कि ऑटोमेटिक होता है, मैंने बताया इनवॉलंटरली वॉलंटरली। यहाँ पे मसल्स के बारे में ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, हम बाद में आपको बताएंगे, जैसे आपका हार्ट वगैरह के बारे में, मसल्स के बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा जब सेल पढ़ाऊंगा, ह्यूमन एनाटॉमी बताऊंगा।
ठीक है, तो बस इतना ही इसका इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद स्टमक में पहुंचता है खाना, ठीक है, वहाँ से जब पहुंचता है खाना स्टमक में, स्टमक जो है फूड जो है लिक्विड के साथ और डाइजेस्टिव जूस के साथ जो है मिक्सअप हो जाता है। तो उसका एक जो है आ, मतलब एक जो मटेरियल टाइप का बनता है वो जो है स्टमक से आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजा जाता है, जिसको इसको काइम बोलते हैं। ठीक है, ये टर्मिनोलॉजी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ लेगा कि काइम क्या होता है तो आप उसको बता दीजिएगा कि क्या क्या होता है। वो आपका जो फूड होता है लिक्विड हो जाता है और डाइजेस्टिव जूस हो जाता है, वो आपस में मिलकर इसी को बनाते हैं। एक क्वेश्चन है, आप बताइएगा इसका answer, what is the nature of digestive juice, acidic, basic, neutral, sometime acidic sometime basic, इसको बताइएगा, सो खोज के बताइएगा, कैसे बताइएगा। क्वेश्चन आए हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मुझे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लगता है और बहुत ही आ, मतलब ऐसे लगता है कि जो आप सोच रहे हैं उसके अकॉर्डिंग नहीं है, बट हिंट दे दे रहा हूँ, लेकिन सोच लीजिएगा अच्छे से, उसको सॉल्व करिएगा। Chyme usually associated with large intestine, small intestine, stomach और ड्यूोडेनम। ठीक है, आप बताइएगा किससे एसोसिएटेड है, मैंने बताया आपको काइम कहाँ पे होता है और किस टाइम बनता है, प्रोसेस भी ध्यान में रखिएगा। देखिए उसमें दोनों है ऑप्शन में, स्टमक भी है, स्मॉल इंटेस्टाइन में है, तो कहाँ बनता है ये भी ध्यान में रखिए, मतलब कहाँ किससे एसोसिएटेड है ये भी ध्यान में रखिएगा और कहाँ बोला जाता है। फिर आते हैं हम स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में। स्मॉल इंटेस्टाइन जितना भी आप खाना खाते हो ना, जिसका भी 90% के करीब जो डाइजेस्टम डाइजेशन होता है वो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। सिंपली क्वेश्चन पूछा जाता है कि खाने का सबसे ज़्यादा डाइजेशन कहाँ होता है, तो 90% तक करीब जो होता है डाइजेस्टेड फूड जो है एब्जॉर्ब किया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक है, सबसे ज़्यादा यहीं पे। It makes digestive juice which mixes the bile and pancreatic juice to complete breakdown of protein, carbohydrate, fat. ये सभी का ब्रेकडाउन करता है। प्रोटीन का ब्रेकडाउन किसमें होता है और कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन किसमें होता है और फैट का ब्रेकडाउन किसमें होता है, तुरंत आप लोग कमेंट सेक्शन में तुरंत बटन दबा के लिखने लिख दीजिए करिए। Bacteria in small intestine make some of the enzyme to digest carbohydrate. ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन में ही आपके बैक्टीरिया भी होता है। ठीक है, ये चीज़ दिमाग में रखिएगा। वहाँ पे वो जो है डाइजेस्ट करने के, खासकर कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट करने के लिए जो है एंजाइम क्रिएट करता है। इसमें दो तीन चीज़ें याद करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि सबसे ज़्यादा फूड का डाइजेशन कहाँ होता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। दूसरी चीज़ ये होता है कि यहाँ बैक्टीरिया जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम क्रिएट करती है। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो पैनक्रियाटिक जूस की मैंने बात की, जो कि पैनक्रियाटिक जूस होता है, मैं अभी आपको एंजाइम बताऊंगा, पेप्सिन ट्रिप्सिन सबके बारे में नीचे बताऊंगा। तो ट्रिप्सिन जो होता है बेसिकली पैनक्रियाज द्वारा जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रेट किया जाता है। एक चीज़ दिमाग में रखिएगा, हमेशा जो है क्वेश्चन इस पे लोग, लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, खासकर एक यूपी पीसीएस में एग्ज़ाम में आया हुआ था इस साल की, वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था कि जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वो जो एंजाइम जो है अपने उसी लोकेशन पे सिक्रेट करते हैं और उसी लोकेशन पे फर फंक्शन करते हैं। मतलब मान लीजिए आपका इंटेस्टाइन है तो इंटेस्टाइन सॉरी पैनक्रियाज है तो पैनक्रियाज उसी लोकेशन पे सिक्रेट करेगा और वहीं फंक्शन उसी जगह पे करेगा, ऐसा नहीं है। देख लीजिए पैनक्रियाटिक एंजाइम जो है आपका इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में फंक्शन कर रहा है। बहुत लोगों ने कोई एक चीज़ पर कंफ्यूजन था, बहुत लोग इसमें परेशान हो गए थे और बहुत लोगों ने इसको गलत कर दिया था और बाद में हल्ला भी कर रहे थे, ऐसा नहीं होता। लेकिन ये कॉन्सेप्ट है तो इसको दिमाग में रखिएगा, हमेशा एंजाइम उसी लोकेशन पे फंक्शन नहीं करते जहाँ पे सिक्रेट करते हैं। तो तीन चीज़ें इसमें मैंने बताया है, तीनों चीज़ें, एक मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन उसी जगह सिक्रेट करने पे फंक्शन नहीं करते और तीसरा जो है ये बैक्टीरिया जो है कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करता है। फिर कुछ क्वेश्चन है, स्मॉल इंटेस्टाइन लोकेटेड बिटवीन, ये बताइएगा आप लोग, मैप देख लीजिएगा या चाहे जो कर लीजिएगा, देख के मुझे बताइएगा आंसर इसका, ठीक है, आपको आंसर मिल जाएगा। हमारी वेबसाइट में आपको बता दिया था कि टेस्ट समय आप लोगों ने देख लिया था कि कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, कुछ प्रॉब्लम आ गई थी तो उसको हम जो है कंस्ट्रक्शन वर्क में लगा हुआ है, वो थोड़ा सा उसमें जो है टेक्निकल एरर आ रही थी, कुछ लोग बिना टिक किए ही देखो मार्क्स पा रहे थे, कुछ का नेक्स्ट नहीं हो रहा था, तो वो चीज़ें काम में लगी हुई हैं। उसी के बाद जो है हम आपको आंसर डाल देंगे, बहुत ही जल्दी काम ख़त्म होने वाला है। और नहीं होता है तो हम जो है आपको पीडीएफ अभी उसी में दे देंगे, पीडीएफ फॉर्म में सारे आंसर हिस्ट्री के पूरे बचे हैं तो मैं आपको हिस्ट्री के एक दिन में पूरे दे दूंगा और लेक्चर वाइज, और इसमें भी दे दूँगा। मुझे लगा कि आप लोग वहाँ पे भी पाएंगे तो आराम से उसको सॉल्व करेंगे, वहाँ पे टिक करेंगे, आपको आंसर मिल जाएगा, तो उसमें आपका भी काम आसान हो जाएगा। लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई है तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। Most of the food in human being is digestive, digested in which of the body part? Large, large intestine, small intestine, duodenum and stomach. बहुत ही सिंपल है, मैंने बताया, ठीक है। लेंथ के अकॉर्डिंग जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर में बताइए। ये थोड़ा आपको काम मैंने दिया हुआ है, ये काम करके आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। जेजुनम, ड्यूडेनम, इलियम, ठीक है, इसमें बताइएगा ये पार्ट होते हैं किसमें होते हैं, ये भी मुझे बताइएगा। आप लोग देखिएगा नेट पे कि ये होता क्या है एग्जैक्टली, ठीक है। फिर लार्ज इंटेस्टाइन आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन सब कुछ होता है, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के चारों तरफ होता है। आप कभी ह्यूमन बॉडी का पिक देखे होंगे, उसमें मोटे से एक पाइप टाइप से होती है और उसके बीच में जो गुच्छेदार ऐसे स्मॉल छोटी सी पाइप जो होता है काफ़ी लेंथी होती है बेसिकली स्मॉल इंटेस्टाइन, इसलिए ज़्यादा डाइजेस्ट करती है क्योंकि मानो बहुत ही उसकी लेंथ बहुत ही ज़्यादा होती है और जिसका सरफेस ज़्यादा टच करेगी जो फूड है उसी में ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी ना, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसको इतना रटने रट्टू तोता मत हो जाइएगा। तो एब्जॉर्ब इसीलिए वहाँ पे ज़्यादा होती है। तो एक मोटी मोटा जो है ट्यूब टाइप का होता है, उसके बीच में जो होता है छोटा सा मतलब गुत्था हुआ जिसको कह सकते हैं, झुंड बनाया हुआ एक स्मॉल इंटेस्टाइन होता है। तो हम लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में बात करते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन में भी जो है ब्रेकडाउन होता है न्यूट्रिएंट्स का, और विटामिन के जो है सबसे ज़्यादा लार्ज इंटेस्टाइन मतलब बनाने का रोल प्ले करता है, ठीक है। यहाँ पे waste product of digestion including part of food that are still too large become stool, यहीं से स्टूल क्रिएट हो जाता है फाइनली लगभग, ठीक है। विटामिन के से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आ जाएगा small intestine large intestine stomach, तो आप उसमें टिक लार्ज इंटेस्टाइन लगाइएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में बता दिया मैंने आपको, स्टमक के बारे में बता दिया, क्या काइम क्या होता है वो बता दिए, और स्टार्च का शुगर में जो है कन्वर्जन कहाँ पे होता है ये मैंने बता दिया, और प्रोटीन फैट कार्बोहाइड्रेट इसका जो ब्रेकडाउन जो होता है किसमें होता है, क्वेश्चन आएगा तो इसी में से आएगा, चाहे उसके बाद आएगा तो फिर बहुत अजीब से क्वेश्चन हो जाएगा, और आप बेसिकली वो फिर करंट अफेयर से होगा, और करंट अफेयर हम अलग से कवर करेंगे, उसके लिए परेशान मत होइएगा। फिर आते हैं हम कुछ ऑर्गन पे। ये तो फूड में जैसे जैसे जाता है, हम सारे प्रोसीजर एक एक प्रोसीजर नहीं बताया कि यहाँ यहाँ जाता है छोटे छोटे चीज़ों का, लेकिन हम इतना चीज़ें ज़रूर बता दिए जो आपके काम की है, ठीक है। उससे ज़्यादा आप मेरी तरफ से तो मुझे लगता है कि ज़रूरत नहीं है। आप बाकी जाना चाहेंगे तो बहुत ज़्यादा मैं अगर कहूँगा तो आप किसी को तो आप एन सी ई आर टी के थ्रू जा सकते हैं और कहीं नहीं। ऑर्गन्स उसके बाद आते हैं, ऑर्गन्स में आता है लीवर, लीवर में आता, और उसके बाद लीवर के बाद हम पैनक्रियाज देखेंगे, किडनी देखेंगे, ठीक है। ये बड़े बड़े ऑर्गन हैं जिन पे क्वेश्चन आता है। अपेंडिक्स देखेंगे, गाल ब्लैडर देखेंगे, ठीक है। ये क्या क्या है बेसिकली इसमें मैंने एक ऑर्गन नहीं जोड़ा है, आपको ऐसे बता देना चाहता हूँ कि आपके बॉडी का ह्यूमन टेम्परेचर कौन सा ऑर्गन जो है मेंटेन रखता है, लंग्स, हार्ट, लीवर और इंटेस्टाइन। आप इसको बताइएगा मुझे, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, बता लीजिए, इसको बताइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लीवर के बारे में पढ़ते हैं, ये सबसे बड़ा ऑर्गन होता है बॉडी में, आप सब जानते हैं, ठीक है। When small intestine collect the nutrients, they make their way to the liver where they are processed and turned into all various chemicals the body need to survive. जो कुछ भी भैया एब्जॉर्ब होता है, जो भी कुछ न्यूट्रिशन जो है कलेक्ट किया जाता है, वो लीवर के पास पहुंचता है। इसीलिए आपका लीवर हेल्दी होना आपके बॉडी को हेल्दी होने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
ठीक है, वहीं से वो भेजा जाता है। उसके बाद वो वहीं सब कुछ स्टोर टाइप का होता है। जैसे आप जानते होंगे कि विटामिन्स वगैरह सब कुछ वहीं स्टोर रहते हैं। कुछ लोगों में विटामिन बी की ट्वेल्व की कमी हो जाती है। कहाँ विटामिन बी ट्वेल्व आप ना पवाइए, कुछ लोग जो होते हैं उनके जो है विटामिन बी ट्वेल्व काफ़ी कम आते हैं। तो मतलब आपका लीवर जो है, खासकर वोमिट जो बहुत कर देते हैं ना, और डेयरी प्रोडक्ट्स में होते हैं विटामिन बी ट्वेल्व, मैं बताऊंगा जब विटामिन के बारे में, तो अभी मत जानिए, बस इतना जान लीजिए कि उसमें स्टोर होते हैं। जब वोमिटिंग जो बहुत ज़्यादा कर देते हैं तो जो उसमें स्टोर होता है ना, उसमें वो चीज़ें कम होने लगती है। तो बेसिकली आपका लीवर एक स्टोरेज होता है, वहाँ पे बहुत सी चीज़ें स्टोर होती है जो जो आपको ज़रूरी नहीं है कि तुरंत उसको लिया तुरंत वो काम कर दिया, विटामिन लिया तुरंत उसका काम नहीं, वो लीवर में जाके स्टोर हो जाती है। आप कुछ दिन तक नहीं भी लेंगे ना विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह जैसे हो गया, आपका लीवर वहाँ काम कर जाएगा, ठीक है। इसीलिए हेल्दी लीवर ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहा जाता है कि आदमी का हर सारा ऑर्गन जो है बेसिकली जिसका लीवर बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसकी लाइफ जो होती है बहुत ज़्यादा लंबी होती है, ऐसा बोला जाता है पुराने लोगों के द्वारा। ऐसा नहीं है कि इसको मेडिकल कोई इमरजेंसी आप लोग सोच के एकदम घबरा जाइए, उसके बाद जाके डॉक्टर को दस दस बारह चेकअप कराइए, ये सब कुछ नहीं करवाइए भैया, इसको बस पढ़ने से उससे लग रखो। पहली बार जब मेडिकल में क्या करता है आदमी, पहली बार नेट पे सर्च मारता है, उसको दुनिया भर की डिजीज़ खुद ही को लगती है, वो सब मत करने लगना, बस उसको पढ़ने से रिलेट रखना, नहीं तो मुझे भी चार गालियाँ दोगे, उसके बाद घर वालों को भी परेशान करोगे और अलग से बेइज्जती करवाओगे हॉस्पिटल में जाके अपनी, ठीक है। The liver takes also takes harmful chemicals that we consume such as alcohol and detoxify it, ठीक है। आप जितने भी आप क्या जो भी लोग करते हैं, जितने भी इंटॉक्सिकेटेड पदार्थ लेते हैं, शराब हो गया, जो कुछ भी हो गया, वो सब जो है डिटॉक्सीफाई जो होता है आपका लीवर करता है, ये बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। तो आप समझ सकते हैं आपका लीवर कितना इंपॉर्टेंट होता है, चाहे पीजिए चाहे खाजिए, सब में आपका लीवर ही आपका साथ देगा। लीवर सड़ जाता है। और क्या होता है, बाइल का क्रिएशन करता है। बाइल क्या होता है, बाइल एक तरीके से जूस होता है, दिमाग में रख लीजिए, बाइल एक जूस होता है, एक एंजाइम नहीं होता है। बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, बाइल भी एक एंजाइम होता है जो कि आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके वो सब करता है। नहीं भैया, बाइल जो होता है जूस होता है, बाइल एक एंजाइम नहीं होता है, ठीक है। ये फैट को ब्रेक डाउन करता है and allow the nutrients within fat like fat soluble vitamin A D E K. मैं आपको बताऊंगा फैट सॉल्युबल विटामिन क्या होता है और वाटर सॉल्युबल विटामिन क्या होता है। वाटर सॉल्युबल विटामिन आज भी बता दे रहा हूँ, बाद में बताऊंगा। विटामिन बी और सी ही जो है वाटर सॉल्युबल विटामिन होते हैं, इसलिए आप जब भी पानी वानी पीते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा हद तक, आप उसको बाद में बताऊंगा यार, उसी को बताने लगूंगा तो फिर भूल जाऊंगा इसमें क्या पढ़ाना है आप लोगों को, ठीक है। बाइल जो होता है आपके गाल ब्लैडर में स्टोर होता है। गाल ब्लैडर की लोकेशन भी लीवर के बगल होती है। वो जो होती है आपका जो है बाइल जूस को जो है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है फैट ब्रेकडाउन के लिए, वो गाल ब्लैडर में स्टोर होता है। कई बार गाल ब्लैडर का ऑपरेशन सुना होगा, जिस दिन उसका ऑपरेशन हो जाता है तो बस वो स्टोर नहीं रहता, बाकी आपका लीवर तो बाइल बनाता ही है, तो वो स्टोरेज सिस्टम ख़त्म हो जाता है। Where it is concentrated and then released when need to digest food coming from the stomach, ठीक है। तो बाइल जूस का बारे में आप जान गए, गाल ब्लैडर में क्या होता है, उसके स्टोर करता है। तो भाई देखो, इसको चीज़ें को बहुत ही अगर बायोलॉजिकली पढ़ोगे तो बहुत ही दिक्कत होगा। डेली लाइफ में जो यूज़ हो रहा है, डेली लाइफ में जो चीज़ें सुनते हो उससे लिंक करके पढ़ोगे तो बहुत ही आसान होगा। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ आपसे, जितनी भी साइंस हो गया, चाहे आप फिजिक्स ही ले लेना, फिजिक्स में आपको न्यूमेरिकल थोड़ी ना सॉल्व करवाएंगे। फिजिक्स में बेसिकली आप ले लो तो आपसे कॉन्सेप्ट ही पूछेंगे भाई कि ट्रांसवर्स वेव क्या होती है, मतलब ठीक है पानी नीचे होता है, मछली ज़िंदा रहती है, ऊपर जो है लोहे बर्फ़ का एक पूरा लेयर हो जाता है तो भी क्यों ज़िंदा रहती है उसका। तो वो सब वहाँ पे आपको हीट में थर्मोडायनेमिक्स का नियम लगाकर और दुनिया भर के लॉज पढ़ा के वहाँ पे हम क्वेश्चन नहीं सॉल्व करवाएंगे, बस यही करवाएंगे। तो इसको यहीं से तक ही लिंक रखो। मैंने जो बताया कि एक लीवर कोई भी एंजाइम जो है नहीं सिक्रेट करती है, बाइल जो होता है एंजाइम नहीं होता है, कितनी बार बोल दिया हूँगा, फिर दिमाग में रख लेना, बाइल जो है एक जूस होता है। It's largest gland in human body, जो भी सिक्रेट करती है ग्लैंड होती है वो, और ये लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी के, ये बात तो पता ही है सबको, ठीक है। It convert glucose into glycogen by glucogenesis, ठीक है। ग्लूकोजेनेसिस क्या होता है, ग्लूकोज को ग्लूकोजन में बंद बदलता है, और किस लोकेशन पे बदलता है, ये बदलता है लीवर पे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और साथ ही साथ आपका लीवर ही अमोनिया को यूरिया में बॉडी में बदलता है, ठीक है। क्या बदलता है, अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है, लीवर बदलता है। तो देख लीजिए कितना अच्छा अच्छा काम करता है लीवर आपका। ग्लूकोजेनेसिस कहाँ होता है, लीवर में होता है। पूछा जाएगा और पूछा जा चुका है तो कभी ना कभी पूछा जाएगा। पैनक्रियाज क्या है, पैनक्रियाज एक मिक्स्ड ग्लैंड है। मिक्स्ड ग्लैंड में एंजाइम भी छोड़ता है और बहुत से डाइजेस्टिव काम भी करता है ये, ठीक है। और हार्मोन भी छोड़ता है, इसलिए इसको जो होता है मिक्स्ड ग्लैंड बोलते हैं। हार्मोन भी छोड़ता है। हार्मोन में जब पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे कि आपको पैनक्रियाज जो है कौन सा हार्मोन छोड़ता है। अगर पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। डाइजेस्टिव जूस कौन छोड़ता है, तो आज का काम यही है, तो मैं यहाँ पे बताऊंगा ट्रिप्सिन। अच्छा एक बताइएगा इंसुलिन क्या होता है, बस बताइएगा। Digestive juice are alkaline in nature, ठीक, कुछ आपको मिल गया होगा। डाइजेस्टिव जूस जो ये छोड़ता है जिसको कहते हैं ट्रिप्सिन, ये एल्कलाइन होता है नेचर में। हार्मोन इंसुलिन मैंने बताया, कुछ समझ में आया होगा, आप लोग बताइएगा कि इंसुलिन क्या होता है, किस लिए हम जानते हैं। बहुत ही बेसिक है। आजकल तो यह हाल हो गया है कि भारत में हमको हर दूसरे में से एक आदमी लगता है भैया इसको ये समस्या है।
तो इसीलिए पैनक्रियाज को हार्मोन और डाइजेस्टिव जूस दोनों छोड़ने के लिए, सिक्रेट करने के लिए इसको मिक्स्ड ग्लैंड बोला जाता है। अच्छा, क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, अब हो गया काम आसान आप लोगों का। फिर आते हैं किडनी। किडनी में तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपकी बॉडी को जो है में जो इतने भी ब्लड में जाने के जाते हैं, जो भी उनमें जो टॉक्सिक होते हैं उसको फिल्टर करता है। देखिए कन्वर्ट तो जो होता है करता है आपका ये लीवर, लेकिन उसके बाद जो एक छन्नी का काम करता है, छानने का काम करता है, वो होता है किडनी। बीन से मतलब राजमा जैसे बेसिकली ये होते हैं रीनल सिस्टम में, ठीक है। ये जो होता है जितने भी वेस्ट पास होते हैं जैसे यूरिन, इन सबको छान लेता है, ठीक है। यूजुअली ये कहा जाता है कि एडल्ट को, एक एडल्ट को डेढ़ लीटर मिनिमम जो है यूरिनेशन करना चाहिए। ये क्वेश्चन पूछा गया है किस स्टेट में, मैं आपको बताने के लिए यहाँ पे लिख दिया। अच्छा, यूरिन में एक चीज़ बताइए, मेजर कंपोनेंट क्या होता है, ये चीज़ आप लोग खुद अपने आप से बताइएगा, पढ़ाएंगे, टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन अगर पता हो तो बहुत ही अच्छी बात है। यहीं से ब्लड में जितनी गंदगी होती है ना सब छान दिया जाता है। ब्लड छानने के बाद जो शुद्ध ब्लड होता है, जो भी साफ सुथरा ब्लड होता है, हार्ट में भेजा जाता है, वही आपका हार्ट जो है पंप करता है, ठीक। बेसिकली जितना भी गंदगी होता है बन उसको कन्वर्ट किसके थ्रू करा जाता है, यूरिया यूरिया में, लीवर के थ्रू। लीवर के थ्रू यूरिया बनता है, लेकिन छनता किसके थ्रू है, किडनी के थ्रू। फिर वहाँ से वो हार्ट में जाता है। और कुछ चीज़ें हम जान जाते हैं कि किडनी का जो क्रूशियल फंक्शन होता है, जो कि जो है फ्लूइड बैलेंस मेंटेन करने के लिए बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Regulating and filtering mineral from the blood, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट काम है। Creating hormones that help produce RBC, थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा कि आरबीसी प्रोड्यूस करने के लिए हार्मोन कौन जो है क्रिएट करता है। Promote bone health, regularise blood pressure, ये किडनी करती है। नेफ्रॉन जो होती है किडनी की बेसिकली यूनिट होती है। इसी जो भी जैसे एक सेल, सेल एक बॉडी की यूनिट जो होती है सेल होती है ना, उसी तरीके से किडनी की भी जो यूनिट होती है फॉर्मेशन नेफ्रॉन होती है। और उसके बाद आप जानते ही हैं कि जिसकी किडनी ख़राब हो जाती है उसमें जो है जो छानने की क्षमता ख़त्म हो जाती है तो डायलिसिस यूज़ करते हैं। डायलिसिस एक मैकेनिकल प्रोसेस होता है बेसिकली ब्लड छानने का। ब्लड एक तरफ से छनता रहता है, दूसरी तरफ से जो होता है बॉडी में प्योर ब्लड डाला जाता है, ठीक है। जो काम बाहर अंदर होना चाहिए वो बाहर होता है। कुछ क्वेश्चंस हैं, देख लीजिएगा। नेफ्रॉन हो गया, filtration of urea in the blood is done by which of the following organ, dialyzer, dialyzer is related to which of the following, ठीक है। Which of the following is not.
Not more function of kidney, ठीक है, ठीक है, इसको देख लीजिए। Which of the following not is a function of kidney, ठीक है, उसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। Kidney stone is made of which of the following, ये चीज़ आप खुद मुझे बताएंगे। किडनी स्टोन बहुत ही कॉमन होता है, किस चीज़ से बनता है? Calcium carbonate, calcium oxalate, calcium sulphate, uric acid. बहुत ही बेसिक है, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए छोड़ दिया हूँ। अपेंडिक्स में आते हैं। बेसिकली अपेंडिक्स एक बेसिकली आप लोग देखते होंगे शरीर में अपेंडिक्स का ऑपरेशन बचपन में अक्सर देखे होंगे, सुने होंगे कि इनका अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ है। अपेंडिक्स जो होता है बेसिकली एक वेस्टिकल वेस्टिजियल ऑर्गन होता है जो कि स्मॉल और लार्ज इंटेस्टाइन के जो है पास में ही जुड़े हुए होता है, तो वहीं थोड़ा सा दाएं साइड में होता है, हमेशा दाएं साइड में ही देखते होंगे अपेंडिक्स का पेन किसी को होता है। एक छोटा सा होता है, उसको वार्म शेप का होता है, काट के डॉक्टर लोग निकाल देते हैं जब भी ज़्यादा बढ़ जाता है, अपेंडिक्स बढ़ जाता है बेसिकली। तो ये क्यों होता था? जब आदमी स्टार्टिंग में वेजिटेरियन था ना, तो वो सेलुलोज सेलुलोज जो भी जितनी भी पत्तियां खाता था उसमें सेलुलोज काफ़ी मात्रा में पाया जाता था। सेलुलोज का डाइजेशन जो होता था, पत्तियां जब वो ऐसे खाता था घूम घूम के कच्ची, तो उसका बेसिकली सेलुलोज क्या होता है जानते ही होंगे, कॉटन में कॉटन में बहुत सी सेलुलोज होता है, सेलुलोज एक पदार्थ होता है, तो उससे वो जो होता है वे पत्तियों वगैरह में कॉटन वगैरह में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। तो उसको जो है मतलब अपेंडिक्स जो है डाइजेस्ट करता था, अपेंडिक्स के थ्रू ही ह्यूमन बीइंग ह्यूमन जो मानव था वो डाइजेस्ट करता था। तो अपेंडिक्स किस, पहले चीज़ तो वेस्टिजियल ऑर्गन होता है, दूसरे जो होता है ये बेसिकली सेलुलोज का डाइजेशन करता है। फिर गाल ब्लैडर आता है, it store bile between meal. मैंने बताया ना गाल ब्लैडर का काम क्या होता है, बाइल जूस कहाँ से निकलता है, लीवर से निकलता है, और लीवर से निकलने के बाद उसको जो है स्टोर कहाँ किया जाता है, उसको स्टोर जो होता है गाल ब्लैडर में किया जाता है। गाल ब्लैडर का ऑपरेशन कई बार हो जाता है, तो उसमें प्रॉब्लम की बात नहीं होता, बस आपका स्टोरेज ख़त्म हो गया बॉडी का और कुछ नहीं हुआ है। अपेंडिक्स हो गया, अपेंडिक्स मैंने बताया कि यहाँ पे जो होता है सेलुलोज का डाइजेशन करता है। उसके बाद आता है किडनी। किडनी में जो होता है जितनी भी चीज़ें होती हैं गंदी चीज़ें जो होती है फिल्टर करता है और साफ ब्लड वापस भेजता है, फ्लूइड का जो है बैलेंस करता है। नेफ्रॉन इसका यूनिट होता है, डायलिसिस किडनी से रिलेटेड है। पैनक्रियाज, इसमें सब में क्वेश्चन पूछेगा, इसमें से कौन सा मिक्स्ड ग्लैंड होता है। मिक्स्ड ग्लैंड जो उसे कहते हैं जो डाइजेस्टिव जूस और हार्मोन्स जो है दोनों जो है सीक्रेट करता है, ठीक है। और ये पैनक्रियाज में बेसिकली जो होता है ट्रिप्सिन नामक डाइजेस्टिव जूस होता है, मैं जब नीचे बताऊंगा तो उसमें बताऊंगा, वो सीक्रेट करता है, ठीक है, जो कि अल्कलाइन इन नेचर होती है। फिर लीवर आता है, लीवर जो बहुत बड़ा काम होता है, सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बीइंग का, ह्यूमन बॉडी का, सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा जो है ये जितने भी एब्जॉर्प्शन होते हैं इंटेस्टाइन वगैरह के थ्रू वो सब कलेक्ट करके स्टोर करता है। तीसरी चीज़ ये आप जब से भी जो भी हार्मफुल केमिकल होते हैं उसको डिटॉक्सीफाई करता है, इसीलिए यूरिक एसिड वगैरह बढ़ जाता है तो लीवर पे सबसे ज़्यादा हार्म हार्म कर होता है। मतलब भाई आदमी का एक वो होता है किसी भी चीज़ का, अरे अब आप बाइक पे ही दस लोग बैठ के चलाने लगो तो उस पर प्रेशर ज़्यादा पड़ने लगेगा ना। तो किसी चीज़ का जो बेसिक काम होता है, एक जितना काम होता है उससे ज़्यादा दे दोगे तो उस पर फ़र्क पड़ेगा। तो इसीलिए ज़्यादा यूरिया हो जा रहा है भैया तो उतना काम करवाओगे उससे तो नहीं ब्रेकडाउन होने लगेगा उसका। उस पर फिर जानते ही हैं, फिर फैटी लीवर वगैरह भी ज़्यादा फैट वैट दे दोगे तो ज़्यादा फैटी लीवर हो जाता है, one stage, two stage, three stage, फिर सिरोसिस हो जाता है। उसमें बेसिकली क्या बोलते हैं डॉक्टर आपको, कोई दवा ववा नहीं होती है इसकी। इसकी दवा यही होती है कि आप एक्सरसाइज कर लो, एक्सरसाइज करोगे तो बेसिकली जो फैट होते हैं वहाँ से हटने लगेंगे, आपका लीवर, अब जितने भी सेल्स वगैरह जो टिश्यू वगैरह जो है नुकसान हो जाते हैं हो जाते हैं, बाकी आपका लीवर आधा भी बचा रहता है तो वैसे ही काम करता है जैसे पूरा लीवर काम करता है। ठीक है, बाइल जूस बनाता है। बाइल जो होता है एक जूस होता है जो कि फैट को ब्रेक डाउन करता है और बेसिकली फैट सॉल्युबल विटामिन, यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम दे भी दिया, बाद में इसको डिटेल में डिटेल में क्या बताऊंगा फिर से आप याद कर लो ना। Fat soluble vitamin A D K होता है और water soluble vitamin B complex, B complex इसलिए बोला जाता है, उसमें बहुत से विटामिन होते हैं, B one two three, B twelve, B five, B six, वो सब हम आपको डिटेल में बताएंगे कि ये क्या होता है, इसकी कमी से क्या होता है। ठीक है, तो अपन यहाँ पे आर्गन के बारे में भी बात कर लिए। अब आते हैं अपन एंजाइम के बारे में। एंजाइम क्या होता है? एंजाइम हमने पिछली क्लास में बताया है कि कुंजी के तौर पे काम करता है। देखिए एंजाइम एंजाइम सुनने के बाद कांप मत जाइएगा, जिनका बायो नहीं रहा होगा या जिन्होंने पहले कभी बायो से जिसको नफरत रहती होगी, तो बस यही जान लीजिए कि आपके शरीर में हर कोई फंक्शन, हर ऑर्गन अपना फंक्शन करता है, हाँ सारे काम अपने आप अंदर होते हैं। बेसिकली एक बायो कैटलिस्ट होता है कि एक उस काम की जो प्रगति होती है, जो स्पीड होता है, जो उसका रेट होता है, बढ़ा देता है, उसको एक्टिवेट कर देता है, तो उसको बायो कैटलिस्ट बोलते हैं। और एंजाइम बेसिकली वही करता है। एंजाइम बेसिकली एक प्रोटीन होता है that act as a bio catalyst. आपसे दोनों क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एंजाइम क्या है, बायो कैटलिस्ट भी ऑप्शन में हो सकता है, या फिर एक बार और हो सकता है कि एंजाइम क्या है, उसमें हो सकता है ऑप्शन प्रोटीन होता है, फैट वैट नहीं होता है, एंजाइम केवल प्रोटीन होता है। ठीक है, जो कि अमीनो एसिड के सिंथेसिस से बनते हैं। अब अमीनो एसिड जहाँ आ गया सिंथेसिस सिंथेसिस तो समझ लीजिए यार ये सब प्रोटीन से ही लिंक्ड है। ठीक है, आपका आरएनए और एनए जो भी होता है बॉडी सब में, एमआरएनए वगैरह, उसमें सब में अमीनो एसिड बहुत इंपॉर्टेंट ये रोल निभाता है। तो बेसिकली आपका शरीर का सबसे इंपॉर्टेंट, जैसा कि पढ़ने से समझ में आता है, अमीनो एसिड बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो एंजाइम बेसिकली जो है अमीनो एसिड के सिंथेसिस से बनता है और एक प्रोटीन होता है, एक बायोकैटलिस्ट होता है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। ये कुंजी की तरह होता है, जैसे मैंने बताया था आपको पिछले लेक्चर में, आपका दिमाग में होगा कि अगर आपके कई पास कई ताले हो, हर ताले को खोलने के लिए एक स्पेसिफिक जो होता है कुंजी होती है, उसी तरीके से आपके शरीर में बहुत से फंक्शन होते हैं, हर फंक्शन को एक्टिवेट करने के लिए एक अलग सा एंजाइम होता है। अब हम आपको एंजाइम के बारे में पढ़ाएंगे।
तीन टाइप के एंजाइम होते हैं, एमाइलेज, प्रोटीएज और लाइपेज। बस तीन चीज़ याद रखिएगा, एमाइलेज, प्रोटीएज और लाइपेज। ठीक है, फिर हम आते हैं एमाइलेज में। एमाइलेज जो है ये सैलाइवा के थ्रू जो होता है, जो ग्लैंड होती है उसके द्वारा सिक्रीट होता है, पैनक्रियाज सिक्रीट करता है और स्मॉल इंटेस्टाइन सिक्रीट करता है। कौन कौन? सैलाइवा, पैनक्रियाज और स्मॉल इंटेस्टाइन, जिसमें एक तरीके से एमाइलेज जो होता है टायलिन होता है। टायलिन जो होता है सैलाइवरी ग्लैंड में बनता है और and start to act on starch. मैंने बताया स्टार्च को जो है कहाँ पे माउथ में क्या बनाता है, स्टाइलिन जो टायलिन जो है एंजाइम जो होता है वो बेसिकली एक फॉर्म ऑफ एमाइलेज होता है। आपसे सीधे सीधे पूछ लेगा टाइलिनेज, एमाइलेज, प्रोटीएज और लाइपेज, तो उसमें क्वेश्चन आपको जानना जरूरी है कैसे पूछा जाता है। तो टायलिन is basically एक एमाइलेज होता है। ठीक है, while your food is already into your mouth. ठीक है, पैनक्रियाटिक एमाइलेज, पैनक्रियाज भी आपका एक एमाइलेज, एमाइलेज रखता है, is made in the pancreas and delivered to the small intestine. ठीक है, here it continues to break down starch molecule into sugar. मैंने वो आपको वही बताया कि जो चीज़ें आप जान लो कि कभी भी जो आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि बेसिकली आपका जो भी एंजाइम है वहीं पे लोकेशन पे सिक्रीट करता है और उसी लोकेशन पे काम करता है, तो नहीं, वो चीज़ें गलत है। एक फिर से एमाइलेज एंजाइम जो होता है आपको, जो आपका पैनक्रियाज जो है सिक्रीट करता है, वो जो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में फंक्शन करता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल दिमाग में कंठस्थ कर लेना है। टायलिन जो होता है बेसिकली टायलिन एक फॉर्म ऑफ एमाइलेज होता है जो कि सैलाइवा में पाया जाता है। दो चीज़ें इसमें दिमाग में रखिएगा कि एक टायलिन एक फॉर्म ऑफ एमाइलेज है और दूसरा जो है आपका पैनक्रियाटिक एमाइलेज जो होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में काम करता है। दूसरा आते हैं प्रोटीएज आते हैं। प्रोटीएज बेसिकली स्टमक में, पैनक्रियाज में और स्मॉल इंटेस्टाइन में छोड़ा जाता है, सिक्रेट होता है। इसमें आता है स्टमक आपका पेप्सिन। पेप्सिन जो होता है आपका जो होता है प्रोटीन जो है उसको ब्रेक डाउन करता है। सिमिलरली जो होता है ट्रिप्सिन जो होता है, ट्रिप्सिन जो होता है। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, जो पैनक्रियाटिक एमाइलेज होता है वो ट्रिप्सिन नहीं होता। Trypsin is a kind of protease. ठीक है, ट्रिप्सिन जो होता है वो आपका जो है वो भी बेसिकली प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता था। आपको ज़्यादा इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरी नहीं है। पेप्सिन और ट्रिप्सिन जो दो की बहुत ही इंपॉर्टेंट एंजाइम होते हैं बॉडी के Digestive system के लिए। पेप्सिन और ट्रिप्सिन, पेप्सिन जो होता है स्टमक से संबंध रखता है, ट्रिप्सिन जो होता है आपका पैनक्रियाज से संबंध रखता है और is a form of protease. ठीक है, बस यही। आप दूध दूध पीते हो, दूध को जो दूध में बेसिकली प्रोटीन होता है कौन पचाता है? उसको पेप्सिन पचाता है, रेनिन पचाता है। मैं बाद में जब बताऊंगा उसको कभी मिल्क के बारे में, मेरा अगला लेक्चर आएगा उसमें मैं आपको मिल्क से रिलेटेड ही क्वेश्चन बताऊंगा। मिल्क से बहुत ही क्वेश्चन आते हैं। मिल्क क्या होता है, इमल्सन विलियन होता है, इमल्सन सब्सटेंस होता है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो प्रो पेप्सिन और ट्रिप्सिन दो चीज़ें याद रखनी है। ये प्रोटीएज फॉर्म में होता है, ये जो होता है आपको प्रोटीन तोड़ता है। और टाइलिन जो होता है एमाइलेज होता है, एमाइलेज का टाइप होता है, ये आपका क्या है, स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है, ठीक है। और लाइपेज भी ये जो है पैनक्रियाज और स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा जो है प्रोड्यूस किया जाता है। ये बेसिकली ये ब्रेस्ट मिल्क में भी पाया जाता है। लाइपेज एंजाइम जो होता है, जो महिलाएँ जो बच्चों को दूध फीडिंग कराती हैं उसमें भी पाया जाता है, जिसके थ्रू जो है ये फैट मॉलिक्यूल जो होते हैं, जो बच्चे होते हैं, इसी के कारण जो होते हैं, जो ऑलरेडी लाइपेज होता है, इसलिए बच्चों को कहा जाता है माँ का दूध पिलाओ, बहुत ही सुपाच्य होता है उनके लिए। हमारे आपके लिए तो नॉर्मल दूध हम लोग उतने आसान से, क्योंकि पेप्सिन और ट्रिप्सिन ये सब सारी चीज़ें अपन की सब एक एडल्ट की डेवलप हो जाती है, बच्चों की उतनी ज़्यादा नहीं होती, इसीलिए उनको कहा जाता है माँ का ही दूध सबसे अच्छा है, क्योंकि माँ का दूध में लाइपेज होता है और लाइपेज जो होता है ऑलरेडी जो है एक हेल्प करता है उसको फैट मॉलिक्यूल को जो होता है ब्रेक डाउन करने में। सिमिलरली उनमें रेनिन भी पाया जाता है, मैं आपको उसमें कहा बताऊंगा। रेनिन जो होता है यूजुअली और सब जानवरों मैमल्स में पाया जाता है, जो कि मिल्क को जो है डाइजेस्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो ह्यूमन बीइंग में कहा जाता है सात आठ साल तक उनमें रेनिन पाया जाता है, खासकर चौदह साल तक तो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। इसीलिए देखते नहीं बच्चे जो है दो दो तीन तीन लीटर पिला दो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप पी लो आपका पेट खराब हो जाएगा। तो जो जो मदर मिल्क होता है, ब्रेस्ट मिल्क होता है, उसमें लाइपेज पाया जाता है। तो इसमें तीन टाइप के होते हैं enzyme, amylase, protease and lipase, ठीक है। पेप्सिन, ट्रिप्सिन, प्रोटीएज का पार्ट होते हैं और ये बेसिकली प्रोटीन को ब्रेक डाउन करते हैं, प्रोटीन को पचाने में काम करते हैं। एमाइलेज बेसिकली आपको जो है कार्बोहाइड्रेट में टाइलिन के मतलब एमाइलेज का फॉर्म टाइलिन है जो कि आपको स्टार्च को पचाता है, और लाइपेज जो थी उसमें जो है बेसिकली ये मदर मिल्क में भी पाया जाता है, जो कि आपको फैट को ब्रेक डाउन करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आपको यहाँ पे केवल चार पांच चीज़ें दिमाग में रखनी है। ऊपर आर्गन वाले में मैंने बता दिया कितनी चीज़ें दिमाग में रखनी है, और उसके ऊपर मैंने जो है आपको ये फूड Digestive system के फूड के जितने प्रोसेस हो के हो थ्रू होते हुए जाती है उसके बारे में बता दिया। अब आपसे ज़्यादा, इससे ज़्यादा आपसे कहीं भी पूछेगा, ये देखो इम्पोर्ट इंटरेस्टिंग भी है यार, ये डेली लाइफ में आप जानते हो कि हमारे पेट में गया ये क्या हो रहा है, ये चीज़ें थोड़ा सा आपको अच्छा भी लगेगा ना, और ये सब चीज़ें जाननी चाहिए। हमको तो लगता है आप इतना बेसिकली जाओ डॉक्टर के पास भी कोई आदमी जाता है तो ये सब चीज़ें जानता है, जानना चाहिए उसको यार कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारे एंजाइम्स कौन होते हैं, शरीर में क्या प्रॉब्लम आ रही है, इंसुलिन की प्रॉब्लम आ रही है। तो व्यवहारिक विज्ञान जिसको कहा जाता है ना, तो ये आपसे यूपीएससी खासकर बहुत ही एक्सपेक्ट करता है। बाकी सब जगह ये रेडीमेड क्वेश्चन होते हैं, चलते हैं, आप चाहे जो भी एग्जाम दोगे आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो आज का हम लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं। हमारा लेक्चर बड़ा बनाने का कोई बहुत ज़्यादा ये साइंस में ज़रूरत भी नहीं है, इतना चीज़ें हैं, आप दिमाग में रख लो, वन लाइनर का नोट्स बना लो, इसको दिमाग में रख लेना, क्वेश्चन सॉल्व करते रहो, ये चीज़ें क्वेश्चन फिर से देख लो ये।
अगर आपने नहीं देखा है तो ठीक है। तो आप सब इसको करते रहो, साथ साथ रिवाइज करते रहो। पिछला लेक्चर भी रिवाइज कर लिए होगे, ये लेक्चर रिवाइज कर लिए होगे। जिस दिन मेरा साइंस खत्म होगा आप बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल पोजीशन पे हो गए। हिस्ट्री में आपने देखा होगा कि यार आपको काम बहुत ही आसान हो गया। सिमिलरली आपका काम यहाँ पे भी बहुत आसान हो गया, ठीक है। तब तक रिवाइज करते रहिए। हमारा अगला लेक्चर आएगा, उसमें हम विटामिन्स के बारे में बात करेंगे और विटामिन्स के साथ साथ हम आपको फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट इन सब के बारे में बात करेंगे। देखो फैट से कौन से ज़्यादा एनर्जी मिलती है, किससे ज़्यादा एनर्जी मिलती है, सब क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो हम आपसे बात करेंगे, तब तक आप इसको रिवाइज करते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।